Hello students, class 10th mathematics का फर्स्ट चैप्टर कर रहे हैं, REAL NUMBERS, topic HCF and LCM। Board पे आ जाएं, कंटिन्यू करते हैं। आज कुछ नया सीखेंगे। क्या नया सीखेंगे अभी पता लग जाएगा। 90 एंड 144। सबसे पहले हमें इसका LCM एंड HCF निकालना है। लास्ट क्लास में भी तो निकाला था, देखिए फिर निकालते हैं, कुछ नया भी आएगा। ओके, चलिए नया सीखने से पहले स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम निकालेंगे इसका LCM एंड HCF, राइट। और LCM एंड HCF यहां पर हम निकालेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। दो मेथड थे, उसमें से हम यूज करेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। ओके, तो उसके लिए इसके फैक्टर्स करना जरूरी है। चलिए फैक्टर्स करते हैं। Two into forty five fifty, three into fifteen forty five, three into five fifteen, five into one five. चलिए अब इसके फैक्टर्स करते हैं। Two into seventy two one forty four, two into thirty six seventy two, two into eighteen thirty six, two into nine eighteen, three into three nine, three into one three. Okay, factors हो गए हैं। अब हमें इसका निकालना है HCF एंड LCM। चलिए सबसे पहले हम लोग इसको इधर दोबारा एक पर्टिकुलर फॉर्म में लिख देते हैं, फिर निकालेंगे। चलिए 90 के क्या फैक्टर्स आए? Two into three square into five into one. 90 के फैक्टर्स 2 3 स्क्वायर, दो बार आ रहा है 3, 5 एंड 1। 144 के फैक्टर्स करते हैं तो 1 2 3 4, राइट। 2 यहां पर आ रहा है 4 टाइम्स, 4 बार आ रहा है 2, 3 2 टाइम्स एंड 1। ओके, तो सबसे पहले हमने इसके फैक्टर्स कर लिए, प्राइम फैक्टर्स कर लिए, ठीक है, प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। अब LCM ऑफ 90 एंड 144। LCM निकालने का तरीका मैंने बताया था, सबसे पहले जो सेम है उसको लिख लें, राइट। अब आप देखो क्या यहां पर ये सेम है? सेम नहीं है, राइट। यहां पर आप देखो 2 के ऊपर पावर 1 है और 2 के ऊपर पावर 4 है। तो इस केस में क्या करेंगे? इस केस में जो ग्रेटर पावर है वो हम यहां पर ले लेंगे। समझ गए मेरी बात? तो पहली चीज क्या बताई, जो सेम है वो ले लेंगे, 3 स्क्वायर 3 स्क्वायर एक ही बार लिखेंगे, ठीक है। फिर पता चला नंबर तो सेम है, पावर डिफरेंट है, तो ग्रेटर पावर लेंगे। इसके अलावा जो सेम नहीं है उसको भी ले लेंगे, ठीक है। 1 नहीं ले रहा हूं मैं यहां पर। चलिए जी, तो यहां पर आ जाएगा 9, 3 का square 9, 2 raise to the power 4 16, 2 into 2 4 into 8, 8 into 2 16, 16 into 5, right. तो 9, 16 इंटू 9 144, ठीक है, 16 इंटू 9 144, फिर 144 into 5, 4 into 5 20, carry 2 22, तो कितना आ जाएगा 720। इस तरह से इनका LCM कितना आ गया 720। ओके, चलिए जी, LCM तक तो पहुंच चुके हैं। अब निकालना हमें है यहां पर HCF, राइट। तो HCF ऑफ 90 एंड 144, ठीक है। चलिए अब HCF के लिए क्या था? HCF के लिए था जो दोनों में कॉमन है वो आएगा। तो दोनों में कॉमन क्या है यहां पर? 3 स्क्वायर। अब 2 देखो, 2 दोनों में कॉमन तो है पर पावर डिफरेंट है, इधर अलग पावर है, इधर अलग पावर है, राइट। तो हम इसमें कौन सा लेंगे? स्मॉलर वन, जिसमें कम पावर है वो यहां पर लेंगे, राइट। फिर इंटू 1, ठीक है, लिखना चाहे 1 तो ठीक है, बात में आ गई। तो HCF के लिए क्या बताया मैंने, जो कॉमन है उसको लेंगे। फिर यहां पर कॉमन तो है पर पावर डिफरेंट है तो कम पावर वाला लेंगे यहां पर, ठीक है। तो यहां पे हो जाएगा 3 का स्क्वायर 9, 9 इंटू 2 18, राइट। तो HCF और LCM में कंफ्यूज नहीं होना। तो LCM में क्या था, जो कॉमन है वो आएगा, कॉमन तो है पर पावर अलग है तो ग्रेटर पावर आएगा, और जो कॉमन नहीं है वो भी आएगा। ठीक है, HCF में क्या है, जो कॉमन है वो आएगा, कॉमन तो है पर पावर डिफरेंट है तो कम पावर वाला आएगा। ठीक है, और जो कॉमन नहीं है वो नहीं आएगा। बात में आ गई। थोड़ा इस तरह से ध्यान रख लो, जैसे LCM का L, थोड़ा याद रखने के हिसाब से बता रहा हूं। L का मतलब हो गया लालची, ऐसे याद रख लो। ठीक है, राइट। LCM क्या है, लालची है, राइट। L से लालची। क्यों लालची है? जो कॉमन है वो भी चाहिए, कॉमन तो है पर पावर अलग है तो बड़ी पावर वाला चाहिए, और जो कॉमन नहीं है वो भी चाहिए, राइट। तो लालची हो गया ना। ठीक है, तो आप ऐसे इसको याद रख सकते हैं। ओके, HCF, ये HCF हमारा साधु आदमी है। ठीक है, राइट। जो कॉमन है वही चाहिए, कॉमन तो है पर पावर अलग है तो कम पावर वाला चाहिए, और जो कॉमन नहीं है वो नहीं चाहिए। बात में आ गई। थोड़ा याद रखने के लिए मैंने बता दिया, तो आप ऐसे इसको याद रख सकते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया, यहां पर HCF और LCM निकाला बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। अब नया क्या पढ़ना था मैं बताता हूं, पहले आप पॉज करके, ठीक है, राइट, इसको लिख लें। चलिए, आपने लिख लिया होगा। ओके, तो यहां पर हमारा HCF आ रहा है 18, ठीक है, HCF हमारा आ रहा है 18 और LCM हमारा आ रहा है 720, राइट। 90 और 144 का हमने लिया था यहां पर, मैं पूरा रब कर रहा हूं। अब जो आपको ये देखना है, जो आपने HCF LCM निकाला है वो सही है या नहीं है, ये भी आप वेरीफाई कर सकते हो, राइट। फाइन। जो आपने यहां पर HCF और LCM निकाला है इसको आप वेरीफाई कर सकते हो, राइट। वेरीफाई करने के लिए यहां पर एक फॉर्मूला है। ओके, क्या फॉर्मूला है, राइट। फॉर्मूला ये वाला है, इधर लिख देता हूं मैं, LCM and HCF of two numbers equals to Product of two numbers. ये हमारी एक थ्योरम है, ठीक है, राइट। इससे हम इसको वेरीफाई कर सकते हैं। जैसा आपने LCM HCF तो निकाल लिया, राइट, तो जो आपने HCF LCM निकाला है, इन दोनों का प्रोडक्ट दोनों नंबर के प्रोडक्ट के बराबर होना चाहिए। ओके, अगर ऐसा है तो जो आपने यहाँ पर कैलकुलेट किया है वो बिल्कुल सही है, और अगर ये वेरीफाई नहीं होता है तो नहीं है, राइट। करें वेरीफाई इस फॉर्मूले से। ओके, चलिए करते हैं। ये फॉर्मूला हमारे सामने है। सबसे पहले हमने लिखा L H S. L H S यहाँ पर क्या है? LCM इंटू HCF, ठीक है, हमें इनका प्रोडक्ट निकालना है, ठीक है, right. Product of LCM and HCF of two numbers, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर LCM कितना आया था? 720, एंड HCF कितना आया था? 18। मल्टीप्लाई कर लें इसको, राइट, 72 into 18, 2 into 8 16, carry 1, 7 into 8 56, 57, 2 7 6 9 12, तो आ गया यहाँ पर 1 2 9 6। ये आपका क्या आ गया? LHS, ठीक है। इसको रब कर देते हैं। चलिए अब हमें निकालना है यहाँ पर RHS। RHS है हमारा प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स, ठीक है। तो दो नंबर्स कौन से थे हमारे पास? 90 एंड 144, ठीक है, राइट। मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो 90 है तो 9 से कर लेता हूँ, 4 into nine thirty six, carry 3, 9 carry 3, तो 1 2 9 6 0, राइट। सॉरी, इधर मैंने मल्टीप्लाई तो किया, 0 लगाना भूल गया, आई एम सॉरी, है ना। 72 into eighteen one two nine six और ये 0 आ जाएगा। ओके, इसको भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो यही आ रहा है, देखो तो कितना आ रहा है, 12960, फाइन। चलिए इसको हमने नाम दे दिया 2। अब आप देखो LHS से भी हमारा वही आंसर आ रहा है और RHS से भी हमारा वही आंसर आ रहा है, मतलब हमने इस थ्योरम को सेटिस्फाई कर दिया कि product of LCM and HCF of two numbers is equals to the product of two numbers.
बस में आ रही है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं from 1 and 2 we get LHS equals to RHS, right? तो यहाँ पर आ जाएगा हेंस वेरीफाइड। इतनी बात में आ गई, ठीक है। पॉज करके इसको लिख लें, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए, ओके, तो जितना हमने लास्ट क्लास में पढ़ा उससे हम थोड़ा सा और आगे बढ़े, ठीक है, राइट। तो अभी हम LCM और HCF ही कर रहे हैं। चलिए अब मैं एक क्वेश्चन यहाँ पर बोर्ड पे करता हूँ, ठीक है, फिर अपन आगे चलेंगे। क्वेश्चन है, देखो शीट में से लिख रहा हूं मैं, स्टेटमेंट लिख रहा हूं, find the HCF of 96 and 404 by prime factorization method. फिर है hence find their LCM, right. तो आपसे क्या बोल रहे हैं यहां पर, 96 एंड 404 का प्राइम फैक्टराइजेशन से HCF निकालना है, निकाल सकते हैं, अभी हमने देखा। फिर बोल रहे हैं LCM भी निकालना है, पर प्राइम फैक्टराइजेशन से नहीं निकालना, HCF को यूज करके निकालना है, ठीक है। क्वेश्चन में ये बोल रहा है and hence find their LCM, मतलब इसको यूज करते हुए आपको क्या निकालना है, LCM निकालना है। कैसे करेंगे चलो देखते हैं। सबसे पहले हमारा पहला स्टेप वही होता है, हम 96 के फैक्टर्स कर लेते हैं, ठीक है। 2 से करें, 2 into four eight, 2 into eight sixteen, 2 into two four, 2 into four eight, 2 into twelve twenty four, 2 into six twelve, 2 into three six, 3 into one three, right. चलिए अब 404 के फैक्टर्स करते हैं, ठीक है। 202, 2 इंटू टेन ट्वेंटी, वन जीरो वन, ठीक है, राइट। तो यहां पर क्या आ जाएगा, ठीक है, 101 किसी से डिवाइड होगा नहीं, 101 क्या हो गया यहां पर, प्राइम नंबर, तो 101 इंटू 101, ठीक है, राइट। चलिए तो अब हम इसको यहां पर लिख देते हैं जैसे 96 के फैक्टर्स हो गए, कितनी बार आ रहा है two, one two three four five, two raise to the power five, फिर into three into one. Four zero four के factors two square into one zero one into one. तो हमें क्या निकालना है इसका HCF, राइट। तो HCF ऑफ 96 एंड 404। तो HCF क्या बताया था मैंने, जो दोनों में कॉमन हो वो लेना है, दोनों में एग्जैक्टली कॉमन तो कुछ भी नहीं है। सेकंड, कॉमन तो है पर पावर अलग है, तो हमें कौन सा लेना है यहाँ पर, कम पावर वाला लेना है, राइट। तो HCF कितना आ गया, 4। ठीक है, चलिए इतना लिखे, फिर आगे क्या करना है मैं बताता हूँ। ओके, चलिए भाई यहाँ तक तो पहुँच गए। तो इस तरह से हमने क्या निकाल लिया, HCF निकाल लिया 4। HCF समझ में आ गया ना सबको, ठीक है। तो HCF में क्या था, दोनों में कॉमन है वो आएगा, दोनों में कॉमन तो है पर कम पावर वाला आएगा अगर पावर अलग है तो, और जो कॉमन नहीं है वो नहीं आएगा। तो HCF हमारे पास क्या आ गया, 4। ठीक है, चलिए अब हमसे क्या बोल रहे हैं, देखो हमें निकालना है LCM, पर ऐसे नहीं निकालना। तो ऐसे नहीं निकालना मतलब HCF को यूज करते हुए निकालना है। तो हमारे पास फॉर्मूला है HCF into LCM equals to product of two numbers. ठीक है, तो HCF कितना आया, 4। ये फॉर्मूला तो पता है ही सही, अभी जस्ट अपन ने पढ़ा, राइट। LCM हमें फाइंड आउट करना है and the product of two numbers is 96 into 404, right. तो हमने ये फॉर्मूला क्यों यूज किया, हमसे बोला गया कि HCF निकालो और फिर इस HCF की मदद से LCM निकालो, राइट। तो LCM हम सीधा भी निकाल सकते थे पर नहीं निकालना, हमें HCF को यूज करते हुए निकालना है। तो उसके लिए तो यही फॉर्मूला है, HCF into LCM equals to product of two numbers. तो HCF आ गया 4, हमने जस्ट निकाला। LCM we don't know, product of two numbers is 96 into 104।
अब आप देखो LCM निकल जाएगा, तो LCM equals to ninety six into four zero four upon four, ये फोर इधर आकर डिवाइड हो गया, ठीक है। तो नाइन्टी सिक्स इंटू फोर से कैंसिल वन ज़ीरो वन, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर one zero one, right. Multiply कर लें one zero one into ninety six, तो six zero six nine zero nine, right. तो कितना आ जाएगा nine six nine six, right, nine six nine six. तो मतलब आपके पास एक और तरीका है, राइट, कि आप किसी एक का तो प्राइम फैक्टराइजेशन से निकाल लो, ठीक है, और दूसरे का आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, ठीक है, राइट। तो अभी तो LCM नहीं दे रखा था, हो सकता है ऐसा क्वेश्चन हो जिसमें ये दोनों दे रखा है, एक नंबर भी दे रखा है, थर्ड नंबर निकालना हो, तो उन सारी चीज़ों के लिए आप ये फॉर्मूला यूज़ करोगे। पास में आई ना, जैसे यहाँ पर HCF है, LCM है और यहाँ पर दो नंबर्स हैं, राइट। तो चारों में से अगर कोई एक चीज़ नहीं दे रखी है तो ये फॉर्मूला यूज़ करके आप निकाल सकते हैं। ओके, चलिए मैं उसको रब कर देता हूँ, इसको आप पॉज करके लिख लो, फिर अपन आगे बात करते हैं। चलिए आपने लिख लिया होगा, तो आज की क्लास हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। इसके साथ Homework आएगा, उसको ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और अपना ध्यान रखें। बाय।